हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है जी एक एक, एक मैट्रिक्स दिया हुआ है और हमें देखना है कि g x plus g of minus x ठीक है तो हर एक में जी एक्स और जी ऑफ़ माइनस एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है ठीक है। सबसे पहले हम जी एक्स लिख लेते हैं तो जी एक्स डिटर्मिनेंट है हमारे पास a to the power minus x a to the power minus three x a to the power minus five x ठीक है। इस वाले टर्म को देखोगे तो ये एक्चुअली में क्या लिखा हुआ है e to the power x l n a तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? E to the power l n of a to the power x है ना? तो ये एक्चुअली में किसके इक्वल हो जाएगा? A to the power x के। तो यहाँ पे आप इसको सिंप्लीफाई करके a to the power x a to the power three x और a to the power five x हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है? और ये x square x to the power four और ये वन है, ठीक है? हमें जी ऑफ़ माइनस एक्स भी कैलकुलेट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है? तो यहाँ पे हम g of minus x calculate कर लेते हैं। तो जी ऑफ़ माइनस एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जी ऑफ़ माइनस एक्स जब कैलकुलेट करेंगे तो x की जगह पे हमें माइनस एक्स पुट करना है, ठीक है? X की जगह पे माइनस एक्स पुट करना है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? A to the power x, a to the power three x, a to the power five x और यहाँ पे a to the power minus x a to the power minus three x, a to the power minus five x, ठीक है? और इस वाले टर्म में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये इवन पावर का है, ठीक है? तो दोनों मैट्रिक्स को देखोगे तो ऑलमोस्ट सेम टाइप का है, बस इन दोनों रो और कॉलम का चेंज है, ठीक है? तो अगर हम इस दोनों रो को इंटरचेंज करें, ठीक है, और इसमें अगर एक इंटरचेंज करते हैं तो ये वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? Minus times g of x के इक्वल हो जाएगी, ठीक है? हमने यहाँ पे आर वन कॉलम वन और कॉलम टू को अगर आप इंटरचेंज करोगे तो हमें पता है कि एक इंटरचेंज पे एक माइनस साइन आता है, तो ये वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? इसके इक्वल। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं? G of minus x plus g of x equal to zero, ठीक है? ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर जाएगा? आपका ए ऑप्शन यहाँ पे मैच कर जाएगा, ठीक है।